Welcome back to my channel GovindHariNetworkers. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, जैसा कि मैंने आप लोगों को अपने सोशल मीडिया के माध्यम से बताया हुआ था कि हम लोग Material Network Marketing के विषय में आज बात करेंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं, मेरा नाम KumarAtulYadhuvanshi है और मैं GovindHariNetworkers के माध्यम से आप सभी लोगों को तरह तरह के वीडियोज़ लेकर के आता हूं। आज हम लोग बात करेंगे Material Network Marketing क्या होती है। तो सबसे पहले Material Network Marketing से पहले हम लोग network marketing के बारे में थोड़ा ग्लिम्स देख लेते हैं। Network marketing जो होता है, बेसिकली इंसान कोई भी सामान को अपने network के माध्यम से अगर वो प्रमोशन कराता है, कस्टमर तक डायरेक्ट सेल करता है, तो उसको एक मोटा मोटी हम लोग network marketing कह सकते हैं। और डिटेल में आपको जानना है तो आप वीडियो कई सारे मैंने शूट किए हैं MLM के ऊपर, आप जा कर के देख सकते हैं। तो network marketing के दो टाइप्स होते हैं जो कि वीडियो में आपको मिल जाएगा। और दो कौन से टाइप्स होते हैं, इस एक Material Network Marketing, दूसरा स्पिरिचुअल network marketing. तो इस वीडियो में हम लोग Material Network Marketing के बारे में बात करने वाले हैं। Material Network Marketing क्या होती है, तो आज के टाइम पे जितने भी लोगों को मैं देख रहा हूँ network marketing करते हुए, तो पूरे MLM इंडस्ट्री को मैंने जब ऑब्ज़र्व किया दो से तीन साल चार साल के टाइम पीरियड में, तो मुझे ये आइडिया लगा, या आप ये बोल सकते हैं कि मेरा ये एक्सपीरियंस निकला कि मैंने ये देखा कि जितने भी लोग हैं सारे मटेरियल चीज़ों पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पे अगर हम देखें, सिंपल तरीके से हम समझ सकते हैं Material Network Marketing क्या होती है। मेटल से चीज़ें जो बनी होती हैं, जैसे कि मेटल का हिंदी वर्ड अगर आप देखेंगे तो धातु होता है। धातु से चीज़ें जितनी भी बनी हैं उन सारी चीज़ों को प्रमोशन करने का या उन सारी चीज़ों से लोग अटैच हो चुके हैं, ये सारी चीज़ें Material Network Marketing के अंदर में आती हैं। जैसे कार हो गया, कार भी किसी धातु से ही बनी होती है, मेटल से ही बनी होती है। अगर कोई बाइक यूज़ करता है तो वो बाइक भी धातु से ही बनी होती है। तो इस तरीके की जितने भी मेटल से रिलेटेड आइटम्स हैं, लोग Material Network Marketing कर रहे हैं इन सारी चीज़ों के ऊपर। अब मेरे कहने का मतलब क्या है, जो भी लोग network marketing करते हैं वो जाने या अनजाने में जानबूझ के कुछ लोग अटैच होना चाहते हैं या कुछ लोग नहीं जानते हैं, और उनको ये इंडस्ट्री में ऐसा <laughs> माहौल मिलता है कि उन लोगों को मटेरियल network मटेरियल चीज़ों से अटैच कर दिया जाता है। और ये हम कब अटैच हो जाते हैं इसका हमें अंदाज़ा नहीं लगता है। तो जितने भी कार, बाइक, पैसा, आप ये सारी चीज़ें ले लीजिए, वो सारी चीज़ों से आज के टाइम पे व्यक्ति अटैच्ड है।
तो ये चीज़ें एक तरीके से अगर हम देखें तो इस पे एक प्रश्न होता है कि लोग हो सकता है कि क्वेश्चन कर दें कि भाई अगर हम ये सारी चीज़ें ना लें तो फिर क्या करें, अगर हम खाली हाथ तो बैठ नहीं सकते, खाली वैसे हम वेले तो बैठ नहीं सकते। तो नहीं, मैं वैसे बैठने के लिए भी नहीं कर रहा हूँ। एक लेवल आता है सर्वाइवल तक के लेवल पे हमें काम करना चाहिए जिससे कि हमारा घर गृहस्थी चल जाए, लेकिन उसके बाद हमें इन सारी चीज़ों से ज़्यादा आसक्त नहीं रहना चाहिए। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल किसी का मर्सिडीज़ बेंज बहुत ही व्यक्ति दिलो जान से चाहता है कि ये मेरे पास कार हो, लेकिन वो कार ले लेने के बाद भी ऐसा क्यों होता है कि वो उस चीज़ से अटैच्ड रहता है। मैं मर्सिडीज़ लेने के बाद इंसान का ये हो सकता है ना, जैसे एग्जांपल के तौर पे अगर हमें भूख लगती है तो हम खाना खाते हैं तो हम सेटिस्फाई हो जाते हैं, उसके बाद खाने का मन नहीं करता है। तो उसी तरीके से हमें अगर कार हमने ले लिया तो हमें सेटिस्फाई तो हो जाना चाहिए, उसके बाद कार लेने का मन नहीं होना चाहिए, क्योंकि हम जो चाहते थे वो हमें मिल गया, अब उसके अलावा हम किसी और चीज़ पे ध्यान लगाएं। लेकिन ऐसा नहीं होता है। लोग क्या करते हैं बेसिकली एक कार लेते हैं, फिर दूसरी कार लेते हैं, फिर तीसरी, चौथी, पाँचवीं, दसवीं, हज़ारों वो कार का कलेक्शन रख भी लेंगे तो भी उनके पास सेटिस्फैक्शन नाम की चीज़ नहीं होगी। तो ये चीज़ें काफ़ी गड़बड़ चल रही हैं Material Network Marketing में या MLM बिज़नेस में आज के टाइम पे। मैं इसको बार बार मटेरियल इसीलिए बोल रहा हूँ क्योंकि लोग मटेरियल चीज़ों पे ज़्यादा आ सकते हैं। तो एक तो चीज़ ये है कि Material Network Marketing क्या होती है, तो ये जितनी भी मटेरियल चीज़ों से रिलेटेड हम चीज़ों पे आ सकते हैं वो सारी चीज़ें मटेरियल हैं। तो आज के टाइम पे लोग यही चीज़ें तो करा रहे हैं। तो जब भी हम लोग देखते हैं कि कोई बड़े-बड़े सेमिनार्स में लोग अपने लीडर्स को बुलाते हैं तो उसमें होता ये है कि मैंने जब मैं लास्ट टाइम एक सेमिनार अटेंड किया था तो उसमें मैंने देखा था कि एक इंटरनेशनल बेली डांसर को बुलाया गया था। तो अब भाई लोगों का मैं देखता रहता हूँ कि एक शिकायत ज़रूर आती है कि लोग बोलते हैं कि मेरा गोल अचीव नहीं हो रहा है, फोकस मेरा नहीं हो रहा है गोल के प्रति, हम जो चीज़ अचीव करना चाहते हैं उसके प्रति हमारा फोकस नहीं हो रहा है, माइंड डाइवर्जन हो जाता है। ऐसा क्यों होता है, कभी आपने विचार किया है? तो ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि आपका माहौल ख़राब है। अगर हम कितना भी अपने तरफ से प्रैक्टिस कर लें, जब तक आपको वो माहौल नहीं मिलेगा, जिस जो चीज़ आप करना चाहते हैं उस उस टाइप का माहौल नहीं मिलेगा, तब तक आपका कुछ नहीं हो पाएगा। उसके बाद वहाँ पे राजसिक और तामसिक चीज़ें ज़्यादा लोग कराते हैं, जिसके वजह से व्यक्ति का फोकस भी नहीं हो पाता है। तो ये सारी लक्षण हैं जो Material Network Marketing होती है।
अब दूसरी चीज़ आती है कि स्पिरिचुअल network marketing क्या होती है। तो इस इस चीज़ के बारे में मैं इस वीडियो में नहीं बताने वाला हूँ, इसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा आ, कुछ समय तक का, पाँच छः महीने साल भर तक का। उसके ऊपर मैं अभी वो मेरी सेल्फ डिस्कवरी है, तो मैं उसके लिए आपको ले करके जब आऊँगा तो बहुत अच्छे से उसका सारी डिटेल्स मैं दूंगा। नेक्स्ट अगर हम लोग बात कर लेते हैं कि और क्या होता है Material Network Marketing में, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में आपको बता ही दिया कि बड़े-बड़े सेमिनार्स वगैरह में लोग गलत तरीके से बेली डांसर्स को बुलाते हैं, तो ये सारी चीज़ें नहीं करना चाहिए। अगर हम सात्विक चीज़ों पे फोकस करेंगे, सात्विक आहार लेंगे, सात्विक व्यवहार लोगों के संग करेंगे, सात्विक एनवायरनमेंट में काम करेंगे, तो हमारा माइंड जो है वो फोकस होगा, और जब फोकस होगा तो ऑब्वियस सी बात है कोई सा भी गोल्स बनाइए आपका पूरा होगा। नेक्स्ट पॉइंट की हम लोग बात करते हैं। एक आप मैंने एक चीज़ और ऑब्ज़र्व की थी कि लोग एक लाइन बोल करके अपने टीम को मोटिवेशन देते रहते हैं। तो देखिए, मोटिवेशन से मुझे प्रॉब्लम नहीं है, मोटिवेशन इंसान के लिए ज़रूरी होता है बाउंस बैक करने के लिए, लेकिन केवल मोटिवेशन इंसान के लिए उतना ज़रूरी नहीं है। हमें एजुकेट होकर के अगर हम किसी नेगेटिव फेस को देख रहे हैं या किसी केवल पॉजिटिव फेस को देख रहे हैं, ऐसा भी नहीं रखना चाहिए, और केवल नेगेटिव फेस देख रहे हैं ऐसा भी नहीं रखना चाहिए। अगर आप कभी तराजू को देखे होंगे तो तराजू का बैलेंस बैलेंस करने के लिए एक साइड अगर कोई वेट रखा गया है तो दूसरे साइड भी वेट रखा जाता है ताकि तराजू बैलेंस रहे। अदरवाइज़ क्या होगा कि एक साइड ऐसा हो जाएगा, एक साइड नीचे हो जाएगा, तो ये प्रॉब्लम आ सकती है। तो हमें बैलेंस बनाने के लिए हमें दोनों साइड लेकर के चलना पड़ता है, पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों। यहाँ पे एक लाइन है, work like a dog live like a king, ऐसा आप लाइन सुने होंगे कई सारे मोटिवेशनल स्पीकर जो कुछ तो फर्जी होते हैं, कुछ तो ठीक ठाक होते हैं, जेन्युइन मोटिवेशनल स्पीकर होते हैं। तो जेन्युइन वालों से तो दिक्कत नहीं है, लेकिन जो आ, केवल फर्जी टाइप के होते हैं <laughs> उनकी मैं बात कर रहा हूँ। तो ऐसे भी लोग देखे हैं हमने जो ये बोल करके अपने टीम को मोटिवेशन तो देते हैं कि work like a dog live like a king, कुत्तों की तरह काम करो, मनुष्य की अरे क्या कहते हैं राजाओं की तरह राजाओं की तरह जीवन यापन करो। तो अब सुनने में आपको थोड़ा कड़वा लगेगा, लेकिन डायबिटीज़ मी, मीठे चीज़ों को खा करके ठीक नहीं होती है। कड़वी चीज़ों को खा करके, कड़वी दवाई को लेकर के ही इंसान का डायबिटीज़ ठीक होता है। तो हमें काम कैसे करना है, हमें कुत्तों की तरह काम नहीं करना है। जैसे कुत्तों की तरह काम करने का मतलब क्या होता है, हम सुबह छः बजे उठे, सुबह छः ही बजे निकल गए फील्ड में, उसके बाद हम आते हैं रात को ग्यारह बारह एक दो बजे तक, फिर उसके बाद खा पी करके सो जाते हैं। ये हो गया कुत्तों वाली लाइफ। अब मनुष्यों वाली लाइफ क्या होती है, मात्र आठ घंटा आप किसी भी जॉब में दीजिए। आप नॉर्मल भी जॉब में लोगों को देखते होंगे तो वो आठ घंटे से ज़्यादा जॉब नहीं करते हैं। अगर आ, कोई बहुत रेयर केस हुआ तो वो बहुत रेयर केस में ही वो दस घंटा बारह घंटा पे जाता है। अदरवाइज़ सबकी जॉब भी अगर आप देखेंगे तो आठ घंटे ही रहती है। लेकिन यहाँ MLM बिज़नेस में आपको ये हो सकता है, बताया जाता हो कि आप कुत्तों की तरह काम कीजिए और सुबह से लेकर के रात तक लगे रहिए। देखिए, एक सिंपल सी चीज़ है, अगर कोई आपके संग जुड़ना होगा तो आप मनुष्यों की तरह काम करेंगे तो भी जुड़ जाएगा, अगर नहीं जुड़ना होगा तो पूरा चौबीस घंटा उसी में लगे रहेंगे तो भी नहीं जुड़ेगा। सिंपल सा फंडा है। अगर आपको अच्छा लगता है तो इस इस पे इस बात पे लाइक कर दीजिएगा वीडियो को। तो ये चीज़ मैंने देखा था। तो अब मनुष्यों की तरह काम करना क्या होता है, मात्र आठ घंटे का आप जॉब करिए, बिज़नेस का काम करिए, उसके बाद अगर बाई चांस सुबह दस बजे निकलिए या नौ बजे से छः बजे तक का टाइम बहुत परफेक्ट होता है मार्केटिंग के काम के लिए, क्योंकि छः बजे के बाद मार्केटिंग का अंधेरे में कोई कस्टमर आपको उतना नहीं मिलता है, या हो सकता है कभी भूले भटके मिल भी जाए, लेकिन मेन जो मार्केटिंग होती है वो ये जो टाइम है दस से छः, या आप बीच का थोड़ा सा दोपहर का टाइम निकाल दीजिए जब धूप होता है, उस टाइम को निकाल करके जो दस से जो मॉर्निंग टाइम है और जो इवनिंग टाइम वाला है छः सात से पहले तक में, तो ये टाइम काफ़ी अच्छा होता है। ऑफिस टाइम पे जब लोग निकलते हैं तो उस टाइम हम वर्क कर सकते हैं, वो हमारे लिए गोल्डन प्लस पॉइंट होता है। लेकिन अगर हम दिन भर वैसे ही रहेंगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी। दूसरी चीज़ ये, ये भी है Material Network Marketing में कि लोग अपना ये अगर कोई अपलाइन बन गया है तो वो चाहता है कि उसका डाउनलाइन उसका तलवा चाटे, तो ऐसा तो पॉसिबल नहीं है कि भाई कोई गुरुजी गुरुजी करे और आप उनसे गलत काम करवाएं, तो ऐसा संभव नहीं है, ऐसा नहीं करना चाहिए। उसके बाद अगर हम बात करते हैं ईटिंग में हमें क्या करना चाहिए, हम कौन हमें खाने में क्या लेना चाहिए कि हमारा माइंड शांत रहे। देखिए, अगर आप सिंपल सी चीज़ है कि अगर आप बिज़नेस करते हैं या जॉब करते हैं, स्टूडेंट हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, एक वर्ड है जो सभी को चाहिए होता है उनके कोई भी काम को पूरा करने के लिए, फोकस। इंसान का दिमाग फोकस्ड माइंडसेट कब होगा? जब उसका दिमाग शांत होगा। और जब कब उसका दिमाग शांत होता है? जब वो अच्छी अच्छी चीज़ें, हेल्दी फूड्स लेता है तो उसका दिमाग शांत होता है, तब जा कर के वो किसी एक काम के ऊपर फोकस कर पाता है। अब हेल्दी फूड्स क्या हो सकते हैं? सात्विक आहार अगर हम लेते हैं, जैसे लहसुन प्याज को छोड़ करके मसूर की दाल, मशरूम की दाल, मांस मच्छी, अंडा, चिकन, ये सारी चीज़ों को छोड़ करके, और सिगरेट, दारू, गांजा, ये सारी चीज़ें, मतलब ये नॉन वेज आइटम्स छोड़ करके अगर हम सात्विक आहार लेते हैं, सादा भोजन लेते हैं, तो हमारा विचार भी उच्च हो जाता है। नहीं तो फिर होटल का खाएंगे, तुच्छ सा विचार रखेंगे, मूर्खों वाला काम करेंगे, तो रिज़ल्ट कैसे बढ़िया आएगा।
तो ये प्रॉब्लम होती है। अगर हम इस पर ध्यान दें तो काफ़ी अच्छा है। तो ये टोटल वीडियो थी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा अपने टीम के साथ, अपने फैमिली के साथ, अपने जितने भी लोगों को आप जानते हो उनसे, और जितने भी MLM के लीडर्स के संग आप कनेक्टेड हैं उनसे आप शेयर कीजिएगा। और आप कैसा वीडियो चाहते हैं मैं आपके लिए बनाऊं तो उस कमेंट बॉक्स में डाल करके आप बता सकते हैं, और इस वीडियो का फीडबैक डाल दीजिएगा कमेंट में, ताकि अगर आपको कुछ अच्छा लगा हो या बुरा लगा हो या आपको कुछ सही नहीं लगा हो तो मैं उस पर इम्प्रूवमेंट ले करके आ सकूं नेक्स्ट टाइम पे। तो ये वीडियो टोटल यहीं तक थी। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर इस चैनल पे आप नए हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till that time it's a good bye, thank you.